NAAGIN 5 में अब एक बड़ा खुलासा होने वाला है। टीवी शो NAAGIN 5 जिसमें बड़े बड़े ट्विस्ट आ रहे हैं बड़ी बड़ी कहानियां निकल के सामने आ रही हैं और नए नए कैरेक्टर्स जो कि आ रहे हैं इस शो में। लेकिन अब आपको बता दें कि आपके फेवरेट वीर यानी SHARAD MALHOTRA यानी वीर, जिनकी जो माँ है उनकी माँ को छुड़ा लिया गया है बानी की तरफ से। जी हाँ, एक नया प्रोमो आया है जिसमें इस बात का खुलासा हो जाएगा कि वीर ने अपनी माँ को देख लिया है। आखिर क्या है पूरा मामला, क्या है पूरी कहानी? इससे पहले ये था कि जिसमें जो बानी है वो एक बाथ टब में घुस जाती हैं और उन्हें एक आवाज़ आ रही होती है, तो वो उस आवाज़ के पास पहुंचने के लिए वो एक तहखाने में चली जाती हैं और किस तरह से वो देखती हैं कि एक बूढ़ी औरत को बांधा हुआ होता है, चैनों से उनको बांधा हुआ होता है और पता नहीं कितने सालों से बांधा हुआ होगा। लेकिन इस बात के खुलासे आगे जाके निकलेंगे। लेकिन उससे पहले जो नागिन है, जो आदि नागिन है, जो बानी है, वो छुड़ा लेती है और किस तरह से वीर देख लेता है और जैसे ही वीर अपनी माँ को देखता है तो वीर का क्या रिएक्शन होता है, ये देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और अहम है, क्योंकि वो जो है वो वीर की ही माँ है और वो जो बूढ़ी औरत है जो खुलासे करेंगी कि आखिर उनको किसने इतने टाइम तक इस तहखाने में रखा और कब से वो इस तहखाने में है और कौन है उनका दुश्मन और वीर से उनका क्या रिलेशन है। और हमने इस पर एक स्टोरी भी बनाई थी जिसमें इस बात के कई ऐसे हिंट्स थे जिसमें ये बताया जा रहा था कि जो वीर है वो CHEEL नहीं बल्कि उनका कनेक्शन NAAGLOK से कनेक्शन है। तो उसी NAAGLOK कनेक्शन के चलते अब जो वीर की जो माँ है, जो कि ये बूढ़ी औरत है, ये वीर की माँ है, ये खुलासे करेंगी और ये बताएंगी कि आखिर वीर कौन है और वीर CHEEL कैसे बना। हालांकि वीर का जो कनेक्शन है वो एक NAGVANSH से कनेक्शन है, NAAGLOK से कनेक्शन है। सब बड़े बड़े खुलासे होंगे NAAGIN 5 में। I know आप काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होंगे NAAGIN 5 के लिए, और क्योंकि अब जो नए कैरेक्टर्स भी सामने आ रहे हैं और अब आपको एक लव ट्रायंगल भी देखने को मिलेगा। हालांकि बानी पर अब डोरे डालेंगे अरिजीत, एक नए कैरेक्टर जो कि आ रहे हैं, और मोहित जो हैं, जय जो हैं, उनकी एग्जिट हो चुकी है और मोहित और जो अरिजीत हैं वो अब इस शो में आएंगे और वो बानी पर डोरे डालेंगे और बानी के साथ रोमांस करेंगे। तो क्या ये बात वीर को कितनी खलेगी, ये देखना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और आगे जाके जो भी महायुद्ध होने वाला है CHEEL वंश और महा और NAGVANSH के बीच में, ये भी देखना काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होने वाला है। सो ऐसी अपडेट्स के लिए चैनल के साथ बने रहें और साथ ही सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।